तो इस बार पॉलिसी में RBI क्या फैसला लेगा, इस पर Zee Business ने experts के बीच में एक बड़ा पोल कराया है और उसकी पूरी डिटेल है मेरे सहयोगी कुशल गुप्ता के पास। कुशल, मॉर्निंग। हम देख रहे हैं इंटरनेशनल मार्केट में तो बहुत सारी बातें हो रही है ब्याज दरों को लेकर। कल की जो Monetary Policy की बैठक होगी, क्या देखने को मिल सकता है, experts क्या मान रहे हैं?
बिल्कुल मॉर्निंग नेहा। आप देखिए जिस तरह से RBI इस बारी भी एक्सपेक्टेशंस यही बन रही है कि जो ब्याज दरें हैं वो स्टेबल रखने वाले हैं, स्टेटस क्वो हो सकता है क्योंकि उसमें कोई भी बदलाव एक्सपेक्टेड नहीं है। तो लगातार पांचवी बार ऐसा होगा कि यहाँ पर RBI अपनी Monetary Policy को बिना बदलाव के रख सकता है। तो एक्सपेक्टेशंस यही है। हमने छह सवाल इंपॉर्टेंट पूछे हैं जानकारों से, जिसमें पहला तो यही था कि RBI जो है इस पॉलिसी में क्या करने वाला है, तो सभी ने स्टेटस को ही बताया है कि कोई बदलाव नहीं होगा ब्याज दरों में। दूसरा सवाल हमने पूछा कि जो रेट कट्स है वो कब से शुरू होते हुए नजर आएंगे, तो ये काफी अहम सवाल है जिनके जो सभी के माइंड्स पर है। एंड इसका जो जवाब आता हुआ दिखा उसमें 30% लोग ये मानकर चल रहे हैं कि अप्रैल 2024 से ये सिलसिला शुरू हो सकता है, जबकि 70% लोग ये मान रहे हैं कि जून 2024 यानी कि अगले वित्तीय वर्ष के पहले तिमाही के बाद आपको यहाँ पर ये रेट कट्स आना की संभावना लग रही है। तीसरा सवाल काफी इंपॉर्टेंट था कि जो पॉलिसी स्टांस है अभी विड्रॉल ऑफ अकोमोडेशन का, उसमें कोई बदलाव होगा या नहीं, तो सभी ने कहा कि अभी उसमें कोई भी बदलाव जो है नहीं होने वाला है। तो ये एक इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है जो हमने जानकारों से जाना। इनफैक्ट जीडीपी एस्टिमेट्स में बदलाव करेगा या नहीं RBI का, आ, क्या रुख रहेगा जीडीपी को लेकर, इस पर भी मेजॉरिटी लोगों ने, इनफैक्ट सौ प्रतिशत लोगों ने ये माना कि यहाँ पर जीडीपी एस्टिमेट्स में बदलाव होने वाले हैं, क्योंकि जिस तरह से हमने देखा कि पिछली बारी जो हमारा जीडीपी आंकड़ा आया वो अनुमान से काफी ज्यादा बेहतर आता हुआ दिखा है। तो हो सकता है कि इस बारी RBI अपने Monetary Policy में जीडीपी के एस्टिमेट्स के बदलाव करते हुए नजर आए। इन्फ्लेशन को लेकर भी एक्सपेक्टेशंस थर्टी और सेवेंटी परसेंट में डिवाइडेड है कि इसमें बदलाव होगा या नहीं, तो तीस परसेंट मान रहे हैं कि बदलाव होगा, बट सत्तर परसेंट अभी भी यही मानकर चल रहे हैं कि यहाँ पर बदलाव नहीं होने वाला है। एंड इंपॉर्टेंटली लास्ट सवाल हमने ये था पूछा था कि जो रिस्क टाइटनिंग मेजर्स हैं वो और ज़्यादा इंटेंसिफाई होते हुए नजर आएंगे या नहीं, तो सभी जानकारों का यही मानना है कि यहाँ पर और फर्दर रिस्क टाइटनिंग की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अभी जो स्थिति है इन्फ्लेशन भी कंट्रोल में है। तो सौ परसेंट लोग यही मानकर चल रहे हैं कि यहाँ पर रिस्क मेजर्स जो है और टाइटन नहीं किए जाएंगे।
ओके, चलिए, तो ये कुछ महत्वपूर्ण एस्पेक्ट्स हैं जिस पर आप कह सकते हैं कि एक बड़ा पोल निकल कर आया और अब ये देखने वाली बात होगी कि कल फाइनली क्या फैसला निकल कर आता है। धन्यवाद कुशल पूरी डिटेल के लिए।